Hello friends, welcome to Pradeep Tyagi classes. दोस्तों, इस Playlist में जिस चैप्टर की video आने वाली है उस चैप्टर का नाम है royalty accounts. और इन वीडियोस में न केवल हम इस चैप्टर के Basic Concepts को कवर करेंगे बट ऑल्सो कुछ क्वेश्चन भी करने जा रहे हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप इस Playlist की सभी वीडियोस को जरूर देखें और पूरा देखें। और अगर आपसे कोई video स्किप हो गई है तो इस Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां जाकर के आप वीडियोस को देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आइए अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम चैप्टर royalty accounts. चलिए बेटे करते हैं एक और question. A colliery company work for extraction of coal under a lease which provide for payment of royalty of rupees 5 per ton with a minimum rent of rupees 15,000 per annum. बेटे कोलरी कंपनी कोल निकालने का काम कर रही है, royalty का रेट है पाँच रुपये पर टन और minimumrent है इनका 15,000 per annum. Each year shortworking was recoverable during the subsequent 3 year. बेटे सबसीक्वेंट का मतलब अगले 3 साल, बाद वाले 3 साल। सबसीक्वेंट 3 ईयर बोल रहा है, नेक्स्ट 3 ईयर बोल रहा है, फॉलोइंग 3 ईयर बोल रहा है, तो एक ही बात है। तो अगर अगले 3 साल बोलता तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो फर्स्ट ईयर की shortworking है उसको रिक्यूप्ट करने का राइट होगा सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर। और सेकेंड ईयर वाले के लिए क्या होगा, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर और फिफ्थ ईयर। और थर्ड ईयर के लिए क्या होगा, फोर्थ ईयर, फिफ्थ ईयर और सिक्स्थ ईयर। और फोर्थ ईयर के लिए क्या होगा, फिफ्थ ईयर, सिक्स्थ ईयर और सेवेंथ ईयर। यानी कि जिस साल shortworking हुई है उससे आगे के 3 साल में इसको रिक्यूप्ट किया जाएगा। क्लियर? तो बेटा ये फर्क है, पहले जो हमने क्वेश्चन किए थे उनमें दे रखा था फर्स्ट 2 ईयर, फर्स्ट 5 ईयर, और यहाँ क्या कह रहा है सबसीक्वेंट 3 ईयर या नेक्स्ट 3 ईयर। ठीक है, तो ये लैंग्वेज में फर्क पड़ गया। द आउटपुट वाज एज फॉलोज। 2015 से 2020 तक का आपको आउटपुट दे रखा टन्स में। Prepare necessary journal entries and open ledger account in the books of lessee. हमें नेसेसरी जर्नल एंट्रीज करनी है और लेजर अकाउंट बनाने हैं किसकी बुक्स में, लीजी की बुक्स में। चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को भी। तो बनाते हैं हम कैलकुलेशन टेबल।
Year 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 and 2020। और ये है आउटपुट इन टन्स, टन्स में दे रखा है आउटपुट आपको। ये पहले साल आउटपुट कुछ भी नहीं है, निल है। फिर है 2400 टन्स और फिर है 3400 टन्स, इसके बाद है 4200 टन्स, फिर 3400 टन्स और फिर है 4600 टन्स। minimumrent, minimumrent है हमारा 15,000 पर एनम, 15,000 पर एनम। royalty, और royalty का रेट क्या है? रुपीज 5 पर टन। पहले तो नील आउटपुट है तो royalty भी नील होगी। यहाँ 2400 टन का आउटपुट है तो 5 रुपये पर टन से ये आ जाएगी 12,000। 3400 टन पर 5 रुपये के रेट से 17,000, 4200 टन पर 5 रुपये के रेट से 21,000, यहाँ 17,000 और यहाँ 4600 इंटू 5 23,000। अब जरा देखिए shortworking, पहले साल तो पूरी shortworking है, मिनिमम काम था 15,000, करा कुछ नहीं, सारी shortworking हो गई 15,000। बेटा मिनिमम था 15,000, काम किया 12,000 का, तो 3,000 रुपए की shortworking. यहाँ 15 मिनिमम था, काम 17 किया है, तो यहाँ कोई shortworking नहीं है। यहाँ मिनिमम 15 था, काम किया 21 का, तो कोई shortworking नहीं है। यहाँ भी कोई shortworking नहीं है और यहाँ भी कुछ shortworking नहीं है। आइए अब shortworking को रिक्यूप्ट करते हैं। shortworking को रिक्यूप्ट करने का राइट ये दे रखा है नेक्स्ट 3 इयर्स। नेक्स्ट 3 ईयर का मतलब ये जो 2015 की जो shortworking है इसको हम कब कब एडजस्ट कर सकते हैं? 16 में कर सकते हैं, 17 में कर सकते हैं और 18 में कर सकते हैं। 2015 के आगे के 3 साल 16, 17, 18 इसी में आप एडजस्ट कर पाएंगे। इसके बाद आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, इसके बाद आपका राइट खत्म हो जाएगा। तो देखिए यहाँ तो shortworking हुई है, यहाँ तो रिकवरी का कोई चांस ही नहीं है।
यहां भी shortworking हुई है, यहां भी कोई रिकवरी नहीं होगी। तो यहां देखो बेटे, मिनिमम 15 काम किया 17 का, तो 2000 रुपये का काम हमने ज़्यादा किया है, तो यहां हम 2000 रुपये shortworking रिक्यूप कर लेंगे। अब देखिए अभी एक साल और बचता है भाई, 15 का 16, 17, 18, 3 साल तक राइट है, अभी तो 2 ही साल हुए हैं। यहाँ काम किया 6000 रुपये का एक्स्ट्रा, मिनिमम 15 था, काम किया 21 का, तो 6000 रुपये का एक्स्ट्रा वर्क किया, तो 6000 आप एडजस्ट कर लेंगे। अब देखिए बेटे, इस 15,000 को रिक्यूप करने का राइट था हमारे पास इन 3 साल में, और इन 3 साल में कितना एडजस्ट हुआ है, खाली 8,000 रुपये। तो 15 में से 8,000 एडजस्ट हो गया, बाकी कितना बचा 7,000। तो बाकी जो 7,000 बचा रह गया है, क्या अब इसको रिक्यूप करने का राइट है इनके पास? नहीं, राइट खत्म हो गया। और मैंने बताया था जिस साल shortworking को रिक्यूप करने का राइट खत्म हो जाता है, उस साल जितनी भी अनरिक्यूब्ड shortworking बचती है उसको हम ट्रांसफर कर देते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में। तो यहां इसको हम ट्रांसफर कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। कितना जी, ये बचा 7,000 आउट ऑफ 15,000, 8,000 रिकवर हो गया, 7,000 जो बचा वो हमने ट्रांसफर कर दिया प्रॉफिट एंड लॉस में। अब इसके बाद बेटे आगे की बात करें हम, ये जो बेटा 3,000 है इसके लिए 3 साल कौन से होंगे? इस 3,000 के लिए आगे के 3 साल 2016 के लिए 17, 18 एंड 19, ये 3 साल है, ठीक है। तो यहाँ तो पिछली रिकवर हुई थी, यहाँ देखिए कितना काम फालतू किया है, 2000 रुपये का, 2000 रुपये का काम फालतू किया, shortworking 3000 है, तो इसमें से 2000 रुपये हम एडजस्ट कर लेंगे। अब इस 3 में से केवल 2 ही एडजस्ट हो पाया, तो कितना बचा रह गया, 1000। तो जो 1000 बचा रह गया है उसको मैं ट्रांसफर कर दूंगा प्रॉफिट एंड लॉस में। तो ये मैंने 1000 ट्रांसफर कर दिया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। अब आगे अगर हम बात करें, ना कोई रिकवरी है और ना कोई ट्रांसफर है, क्योंकि shortworking बची नहीं कुछ भी। नेक्स्ट कॉलम बना देते हैं हम पेमेंट के लिए। पेमेंट मिनिमम 15 था, काम कुछ नहीं किया तो पूरा 15,000 का पेमेंट होगा। मिनिमम 15, काम किया 12,000 का, तो पेमेंट वही 15,000 का होगा। मिनिमम 15 था, काम किया 17 का, 17 में से 2,000 एडजस्ट कर लिया था shortworking के, तो कितना पेमेंट होगा, 15,000। और ये बेटे मिनिमम 15 था, काम किया 21 का, 21 में 6,000 एडजस्ट करने के बाद कितना पेमेंट, 15,000 का पेमेंट। मिनिमम 15, काम किया 17 का, 17 में से 2,000 एडजस्ट कर लिया, 2,000 एडजस्ट करने के बाद 15,000 का पेमेंट। मिनिमम 15, काम किया 23 का, तो पूरा पेमेंट होगा 23, क्योंकि कुछ भी रिकवरी यहाँ नहीं हुई है।
अब हम बनाएंगे जनरल एंट्रीज, थोड़ा और प्रैक्टिस करा देते हैं आपकी जनरल एंट्रीज की, वैसे तो आपको आ चुकी होंगी तो, लेकिन हम बनाने जा रहे हैं बेटे इस क्वेश्चन की भी जनरल एंट्री। तो 2015 royalty कुछ भी नहीं है, shortworking 15,000 रुपये है, तो क्या एंट्री बनेगी भाई? royalty तो डेबिट होगी नहीं, है ही नहीं कुछ भी। Shortworking account debit to landlord, तो एंट्री हो गई है हमारी shortworking account debit to landlord's account. कितनी shortworking हुई है? 15,000 की। Being, being shortworking arise. अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करें, जब पेमेंट करेंगे तो क्या एंट्री करेंगे? Landlord account debit, landlord's account debit कर दिया और बैंक को कर दिया क्रेडिट। तो landlord's account debit to bank कितना? 15,000। Being payment made to landlord. अब इसके बाद क्या करेंगे जी? royalty तो है ही नहीं कुछ भी जो उसको हम प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर करें, बस यही अकाउंट हमारे क्लोज हो जाएंगे इस साल के, तो नेक्स्ट ईयर की एंट्री पर आ जाए 2016। ये तीन ही तो एंट्री होती है, royalty ड्यू करने की, लैंडलॉर्ड को पेमेंट करने की, royalty को ट्रांसफर करने की प्रॉफिट और लॉस में। अब जब royalty है ही नहीं तो प्रॉफिट लॉस में क्या ट्रांसफर करोगे, तो उस एंट्री की जरूरत ही नहीं है। अब देखिए 2016 में royalty 12,000, shortworking 3,000, तो क्या एंट्री होगी? royalty account debit कितना? 12,000, shortworking account debit 3,000 और टू लैंडलॉर्ड कितना? 15,000। Being amount of royalty due and shortworking arise. अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट कर दें, तो जब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे तो landlord's account debit to bank account Being payment made to landlord. कितना पेमेंट किया जी? पंद्रह हजार रुपये का। अब royalty हमारा खर्चा है और इसको ट्रांसफ़र कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस में। तो ये बारह हज़ार की royalty को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ मैं प्रॉफिट एंड लॉस में। Profit and loss account debit to royalty account being amount of royalty transfer to profit and loss account. Royalty कितनी? ये थी हमारी बारह हज़ार रुपये, इसको ट्रांसफ़र कर दिया है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अब बेटे आ जाइए 2017 पर। 2017 में royalty 17,000, तो एंट्री करें इसकी, shortworking तो कुछ है नहीं, तो क्या एंट्री बनेगी? Royalty account debit to landlord's account, ये है 17,000 being amount of royalty due. अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करें, और जब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे तो क्या एंट्री करेंगे? Landlord's account debit to bank account. और बेटा 17 पूरा नहीं दिया हमने, 17 में से 2000 shortworking के काट लिए हैं, तो टू shortworking. 17 से 2000 डिडक्ट करा और कितना पेमेंट कर दिया? 15,000। 2000 shortworking को रिक्यूप करने के लिए इन्होंने जो है उसका अमाउंट डिडक्ट कर दिया है। तो being payment made to landlord and shortworking recouped. अब बेटे ये जो royalty है इसको ट्रांसफर कर दें प्रॉफिट एंड लॉस में, तो profit and loss account debit to royalty account Being amount of royalty transfer to profit and loss account. कितना जी? 17,000। 17,000 royalty का अमाउंट था। अब बेटे 2018 पर आ जाए तो 2018 में देखिए royalty कितनी है? 21,000। shortworking कुछ भी नहीं है, तो क्या एंट्री करेंगे? Royalty account debit to landlord, royalty account debit to, to landlord's account. कितनी royalty? 21,000। Being amount of royalty due. अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करें तो 21,000 में से 6,000 एडजस्ट करेंगे, shortworking रिक्यूप करेंगे, अब बाकी का कर देंगे इसको payment. Landlord's account debit 21,000। कितनी shortworking एडजस्ट कर रहे हैं? 6,000 टू shortworking account और to bank account 15,000। Being payment made to landlord and short working recouped. अब बेटे royalty को ट्रांसफर करेंगे प्रॉफिट लॉस में, लेकिन बेटा अगर आप ध्यान से देखें केवल royalty नहीं जा रही, इस साल 7,000 रुपए की shortworking भी प्रॉफिट लॉस में जा रही है। तो royalty 21,000, shortworking 7,000, दोनों उठा करके ट्रांसफर कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस में। तो एंट्री कर देता हूं, यहीं कर देता हूं, profit and loss account debit to royalty account और to shortworking account, being amount of royalty and unrecouped short working Transfer to profit and loss account. Royalty कितनी? 21,000, shortworking 7,000 और ये मिला करके आ गई 28,000। अब आ जाइए बेटे 2019 में। अब आपकी खूब प्रैक्टिस हो जाएगी जर्नल एंट्रीज की, इसमें 6 साल के बना रहा हूं मैं। royalty 17,000 है, shortworking कुछ भी नहीं है, तो एंट्री हो गई royalty account debit to landlord's account being amount of royalty due. कितना जी? ये है हमारा 17,000। अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे, 17,000 में 2,000 shortworking रिक्यूप करेंगे, अब बाकी का 15,000 करेंगे payment. Landlord's account debit to shortworking और to bank account. Landlord 17,000, shortworking कितनी है? 2,000 रिक्यूप्ड और 15,000 की पेमेंट। चलिए नरेशन भी लिख ही देता हूं। Being payment made to landlord and shortworking recouped. अब इसके बाद हम royalty को ट्रांसफर करेंगे प्रॉफिट लॉस में, लेकिन केवल royalty नहीं जा रही, royalty के साथ साथ 1,000 रुपये अनरिक्यूब्ड shortworking भी ट्रांसफर होगी प्रॉफिट एंड लॉस में। तो एंट्री हो गई profit and loss account debit to royalty account और to shortworking account. Royalty 17,000 and shortworking 1,000, टोटल मिला करके 18,000 being amount of royalty and unrecouped short working transfer to profit and loss. Sir अब तो हम कर लेंगे, एक ही साल तो बचा है। हाँ बेटे अब आप कर लोगे तो मैं लास्ट ईयर की एंट्री आपको नहीं करा रहा हूँ, लेकिन ऑलरेडी तो डिस्कस कर ही सकते हैं। royalty कितनी है? 23,000, कोई shortworking नहीं है, तो क्या एंट्री करेंगे? Royalty account debit to landlord 23, फिर लैंडलॉर्ड का पेमेंट करेंगे तो एंट्री हो जाएगी landlord debit to bank 23,000 और royalty को ट्रांसफर कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस में, तो एंट्री हो जाएगी profit loss account debit to royalty account. तो बेटा ये होगी 6 ईयर की एंट्री। अब आप फटाफट नोट करना चाहें तो नोट कर लें, फिर मैं इस क्वेश्चन के लेजर अकाउंट बनाऊंगा। तो चलिए बेटे अब बना देते हैं हम लेजर अकाउंट। तो लीजी की बुक्स में कौन-कौन से अकाउंट बनेंगे? royalty का अकाउंट बनेगा और एक बनेगा shortworking का अकाउंट और एक बनेगा landlord account. तो ये पहला अकाउंट बना दिया है मैंने royalty का अकाउंट और ये बना दिया है मैंने किसका अकाउंट? shortworking का, और एक बना देता हूं मैं यहाँ लैंडलॉर्ड का अकाउंट। देखिए बेटे पहले साल royalty कुछ नहीं है, केवल shortworking है, तो क्या एंट्री होगी? Shortworking debit to landlord. तो shortworking में आ गया 31 दिसंबर 2015 को टू लैंडलॉर्ड अकाउंट कितना, ये आया है 15,000। और लैंडलॉर्ड्स अकाउंट में क्या आएगा? 31 दिसंबर 2015 में बाई shortworking account 15,000। अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे, जब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे तो लैंडलॉर्ड डेबिट टू बैंक, तो लैंडलॉर्ड में आ जाएगा टू बैंक अकाउंट 15,000। royalty को ट्रांसफर करते हैं प्रॉफिट लॉस में, royalty है ही नहीं तो कुछ भी नहीं है ट्रांसफर करने के लिए मेरे पास। तो लो भाई ये कर दिया मैंने अकाउंट क्लोज।
15,000 और ये shortworking का अकाउंट भी क्लोज कर दिया, इसका बैलेंस निकाल देंगे थर्टी फर्स्ट दिसंबर। थर्टी फर्स्ट दिसंबर में कितना, 15,000। और ये टोटल यहाँ भी लिख दें, बैलेंस उतार लें फर्स्ट जनवरी 2016 को, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 15,000। अब आइए नेक्स्ट ईयर में। नेक्स्ट ईयर में royalty 12,000, shortworking 3,000। तो क्या एंट्री करेंगे? Royalty debit, shortworking debit to landlord. तो royalty में क्या आएगा? To landlords account 2016 31 December, to landlords account. तो royalty में आ गया हमारा 12,000 और shortworking में टू लैंडलॉर्ड्स अकाउंट 31 दिसंबर को टू लैंडलॉर्ड्स अकाउंट ये आ गया है 3,000। अब लैंडलॉर्ड में लिखे बेटे 31 दिसंबर को by royalty account 12,000 and by shortworking account 3,000। Landlord को पैसे दें। जब लैंडलॉर्ड को पैसे देंगे तो क्या एंट्री करेंगे? Landlord debit to bank 31 दिसंबर को टू बैंक अकाउंट 15,000। बस जी, इसको करते हैं क्लोज। अभी एक काम और करते हैं बेटा, चलो क्लोज बाद में कर लें। Royalty को ट्रांसफर करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में। 31 दिसंबर यहाँ आ जाएगा by profit and loss account. ये है हमारा 12,000। अब क्लोज करते हैं 12,000, यहाँ भी 12,000, shortworking का बैलेंस 18,000, 31 दिसंबर बाई बैलेंस सीडी 18,000 और यही बैलेंस आ जाएगा 1 जनवरी 2017 में ओपनिंग बैलेंस कितना? 18,000। लैंडलॉर्ड का अकाउंट क्लोज हो चुका है, दोनों तरफ का टोटल 15,000। अब आइए सर 2017 में royalty कितनी है? 17,000, shortworking कुछ नहीं है, तो एंट्री हुई royalty debit to landlord's account 17,000। तो 31 दिसंबर 2017 को टू लैंडलॉर्ड्स अकाउंट, ये है 17,000। और लैंडलॉर्ड में क्या आएगा? 31 दिसंबर 2017 में बाई royalty account 17,000। अब बेटे लैंडलॉर्ड को पेमेंट करें, 17,000 में से 2,000 रिकवर किया है और 15,000 का करा है पेमेंट। तो जब लैंडलॉर्ड को पैसा देंगे तो लैंडलॉर्ड डेबिट टू बैंक और टू shortworking, तो लैंडलॉर्ड में आ जाएगा टू बैंक अकाउंट 15,000 दिया है और टू shortworking कितनी एडजस्ट करिए 2,000। और बेटे इसकी पोस्टिंग shortworking में भी होगी। shortworking में क्या आएगा? बाई लैंडलॉर्ड। तो 31 दिसंबर 2017 में बाई लैंडलॉर्ड अकाउंट, ये हो गया 2000। अब royalty हमारा खर्चा है, इसको ट्रांसफ़र कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस में। तो 31 दिसंबर को इसको ट्रांसफ़र कर दिया हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। अब ये हमारे 2017 के भी अकाउंट हो गए हैं क्लोज। 2017 का टोटल 17,000 और shortworking 18 थी, 18 में से 2000 एडजस्ट हो चुकी है, तो अब कितनी बचती है? ये बचती है 16,000। इस बार का क्लोजिंग बैलेंस और अगली बार का बन जाता है ये ओपनिंग बैलेंस। तो लिख दीजिए यहाँ 1 जनवरी 2018 में to balance brought down 16,000। Landlord का अकाउंट क्लोज कर दें 17,000 और यहाँ भी है 17,000। अब इसके बाद नेक्स्ट ईयर में आइए 2018 में royalty 21, shortworking कुछ भी नहीं है, तो एंट्री क्या होगी? Royalty debit to landlord's account. तो royalty में आ गया बेटा 31 दिसंबर 2018 को टू लैंडलॉर्ड्स अकाउंट 21,000 और लैंडलॉर्ड्स में आ जाएगा बाय royalty account कितना? 21,000। अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट करें, 21 से 6,000 रुपये shortworking एडजस्ट होगी, 15,000 का पेमेंट। तो भाई 31 दिसंबर, ये ऊपर भी 31 दिसंबर है, ईयर वाइज चल रहे हैं। टू बैंक अकाउंट दिया कितना है? 15,000, और एडजस्ट कितना किया है? एडजस्ट किया है 6,000। तो एंट्री हुई landlord debit to bank to shortworking. तो बेटा shortworking में भी आएगा, इसकी पोस्टिंग क्या होगी? वे landlord to bank to shortworking, तो shortworking में क्या आएगा? By landlord, by landlord account 6,000। और बेटे 7,000 रुपये की shortworking को रिक्यूप करने का राइट खत्म हो गया है। तो जब shortworking को रिक्यूप करने का राइट खत्म हो जाता है तो कहाँ ट्रांसफर करते हैं? प्रॉफिट लॉस में। हमने इसकी एंट्री करी थी प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर करने की, तो क्या एंट्री करी थी हमने? कंबाइन एंट्री करी थी royalty को और shortworking को ट्रांसफर करने की। तो क्या एंट्री थी? Profit loss account debit to royalty to shortworking. तो shortworking में आएगा by profit and loss account, ये कितना था? 7,000। और royalty को ट्रांसफर करने के लिए यहाँ लिख देंगे by profit and loss account 21,000। तो बेटे इस साल के अकाउंट हो गए हमारे क्लोज 21, और यहाँ भी 21, इधर का टोटल भी 21 और इधर का टोटल भी 21,000। shortworking का बैलेंस बच रहा भी आपके पास, बाई बैलेंस कैरिड डाउन, 16 में से 13 चला गया तो ये बचा 3,000। इस बैलेंस को उतार लेंगे हम नेक्स्ट ईयर 1/1/19 में। ये बन गया है हमारा ओपनिंग बैलेंस 3,000। अब इसके बाद royalty 2019 में 17,000 है, तो एंट्री क्या होगी? Royalty debit to landlord's account, तो royalty में लिखेंगे टू लैंडलॉर्ड्स अकाउंट 2019, ये 18 था, टू लैंडलॉर्ड्स अकाउंट 17,000, और लैंडलॉर्ड में आएगा बाई royalty 2019 by royalty account 17,000। अब लैंडलॉर्ड को पेमेंट कर रहे हैं, 2000 डिडक्ट कर रहे हैं, 15,000 का पेमेंट, तो एंट्री होगी लैंडलॉर्ड डेबिट टू बैंक और टू shortworking. तो यहाँ आ गया 31 दिसंबर में to bank account, how much भाई हमने डिडक्ट किया है 2000 और पेमेंट किया है 15,000, तो बैंक में आ गया 15,000 और shortworking में आ गया 2000। और shortworking में लिख दें, थोड़ा सा एक्सटेंड कर दें इस अकाउंट को, 31 दिसंबर बाई लैंडलॉर्ड्स अकाउंट 2000। अब बेटे 1000 जो shortworking बची इसको ट्रांसफर कर दें प्रॉफिट एंड लॉस में 1000। इस royalty को भी ट्रांसफर कर दें प्रॉफिट लॉस में by profit and loss account 17,000। Account कर दिए क्लोज यहां तक के 17, ये भी 17, ये अकाउंट क्लोज हो गया 3000 दोनों तरफ का टोटल, और लैंडलॉर्ड का भी हो गया क्लोज। अब बेटे लास्ट ईयर का बचा है, लास्ट ईयर का मैं उम्मीद करता हूँ आप कर लेंगे। royalty 23,000 है, तो royalty डेबिट टू लैंडलॉर्ड, तो royalty में क्या आएगा टू लैंडलॉर्ड 23। चलिए मैं ही कर देता हूँ। तो royalty डेबिट टू लैंडलॉर्ड, तो royalty में आएगा टू लैंडलॉर्ड कितना 23,000, और लैंडलॉर्ड में आएगा 31 दिसंबर बाई royalty account 23,000। बस लैंडलॉर्ड को पैसे दो, landlord debit to bank 23,000, close हो गया अकाउंट, और royalty को ट्रांसफर कर दो प्रॉफिट एंड लॉस में by profit and loss account 23,000। ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। इसमें मैंने पूरे जर्नल बताया आपको, साथ में लेजर भी बताया। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको जनरल लेजर तो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको video पसंद आई होगी, और अगर आपको video पसंद आई है तो आप इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी एंड्रॉयड ऐप, आईओएस ऐप और वेब पोर्टल के लिंक गिवन है, जहां CA, BCom, MCom, BBA, MBA, class 11th और 12th के कंप्लीट सिलेबस को कवर करते हुए हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं।
वहां जाकर के आप अपना मनपसंद कोर्स खरीद सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।